हात रस में ससंग में हुई भगदर में 123 लोगों की मौद हुई दावा किया जा रहा है कि इस भगदर की वज़ा जहरी ली गैस थी कुछ हाप पैंट भी पैंने थे, कुछ वैसे पैंट पैंने थे हाथ नीचे करके, इस तरह साइसे करके, इस प्रे ऐसे और भागते रहे, अपना भागते रहे और इस परे पीछे होता रहा है हाथ से की ये थियोरी हकीकत है या छोट, क्या थी लोगों की मौद की वज़ा इसे जाने के लिए दैने क्वास कर रहे हैं कारिक्रम में मौदों प्रिकर के चश्मदीदों से बात पुलिस ने चश्मदीद के तौर पर उनका बयान भी दर्च किया है वो उस दिन को याद करते हुए बताते हैं बताया जा रहा है कि बाबा का काफिला निकलने के बाद लोग रास्ते की धूल लेने के लिए जुके थे तभी और बच्चे नीचे गिर गए जिसके बाद भीड उन्हें कुछलते हुए आगे निकलने लगी जहरीली गहस वाली बात पर राकिश बताते हैं इससे पहले भी बाबा के कही सत्रंग हुए कही इस्प्रे बगारा कही कुछ नहीं हुआ यब भगदर मच रही थी तो उस दोरान इस्प्रे करने कौन आ सकता था ये केवल कालपनिक तथा हाद से से दूसी तरब मोडने की कुछ इस्टा है बस हादसे में मरने वाले लोगों की फैमिली से भी हमने बात की घटना वाले दिन के बारे में वो बताते हैं वहाँ पर लोगों को मैनेज करने के लिए बाबा की फोर्स थी लेकिन पुलिस फोर्स नाम की भी नहीं थी इसी वज़े से ये आवेवस्था होई हातरस पुलिस अधिक्षक निपुण अगरवाल के मताबिक हमारी जाच में ऐसी कोई भी बात निकल कर सामने नहीं आई है फिलहाल ये गैस वाली बात सच नहीं है तो वही पोस्ट माटम रिपोर्ट में इसके कोई सबूत नहीं मिले है आगरा के सन मेडिकल कॉलेज में सचसंग में मारे गए 21 लोगों का पोस्ट माटम किया गया इन में से तीन डेट बॉडी को हेड इंजरी थी और तीन को शौक एंड हैमरेश था वही जादातर मौतें दम घुटने से हुई थी SIT ने सोमवाराज सेम योगी को 900 पेज की रिपोर्ट सौपी रिपोर्ट के बाद सरकार ने 9 पॉइंट्स पर बयान जारी किया जिसमें आयोजकों और प्रशाशनिक अधिकारियों को लापर वहाँ बताया गया अगर प्रशासन वक्त रहते इस मामले को रोक लेता गैस वाली बात बोली जा रही है कि जो सत्संग हुआ था वहाँ पर जहरीली गैस छोड़ी गई थी ये बातें सारी कालपनिक हैं बैनिक भासकर के लिए याकूत अली